हेलो दोस्तों, welcome to our यूट्यूब channel. तो आज का जो हमारा वीडियो है वो प्रायिकता का हमारा चौथा पार्ट है, जिसमें आज हम पांसे के क्वेश्चन कवर करने जा रहे हैं। तो आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल में। उम्मीद है सभी बहुत अच्छे होंगे, होली सबकी अच्छी बीती होगी। तो आज होली के बाद हमारा जो लाइव वीडियो है फेस रिबेल कर रहे हैं, जिसमें वो आज हमारा मतलब होली के बाद पहला ही वीडियो है ये। इससे पहले हमने D El Ed third semester का भी वीडियो पोस्ट किया था, तो उसे आप देख सकते हैं। और इसके जितने भी आपको प्रायिकता के जितने भी पार्ट हैं वो आपको D El Ed fourth semester की प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे। प्लेलिस्ट का फोटो मैं आपको साइड में यहाँ पर दे दूँगा, आप उस पर देख सकते हैं और प्लेलिस्ट कॉलम में जाके उसे ओपन कर सकते हैं। जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन में आपको डाल दूँगा। और हमारे एक भाई हैं, बड़े भाई हमारे हैं, तो उन्होंने भी एक चैनल बनाया है, थोड़ा सा अभी उनको भी सपोर्ट कीजिएगा। उनका भी चैनल का लिंक मैं है अभी आपको इसमें दे दूँगा डिस्क्रिप्शन में, और आप वहाँ से जाके उनके चैनल को, क्योंकि उनके चैनल पे आपको जो है कॉमेडी वीडियोस या इस तरह की वीडियो ही मिलेंगी, एजुकेशनल वीडियो अभी नहीं डाल रहे हैं वो, तो थोड़ी सी शॉर्ट वीडियोस ही अब वो मिलेंगी। तो आप फन के लिए आप जो है वो एंटरटेनमेंट के लिए चैनल देख सकते हैं, आपका मन हो तो। तो फिलहाल आज हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा जो टॉपिक है Probability का डाइस। भाई पांसा तो सब जानते ही हैं, लगभग सभी जानते होंगे पांसे के बारे में। तो पांसा जो होता है वो लूडो में खेला होगा तो जानते होंगे, और इंग्लिश में तो डाइस बोलते हैं भाई, डाइस से डाइस या डाइस से नाम से जानते होंगे। तो देखें, देख सकते हैं, थोड़ा क्लोज कर रहा हूँ इसे। ये है, छोटा सा होता है, तो इसके ही है पूरा। अब ये इतना छोटा सा है लेकिन इसकी कहानी बहुत बड़ी है। Probability में इसकी कहानी बहुत बड़ी होती है। फिर सिक्का, पांसा, छोटी छोटी सी चीज़ें हैं लेकिन इनकी कहानी बहुत बड़ी है। तो इन्हीं के बारे में आज हम पढ़ने जा रहे हैं, इन्हीं के आज आपको क्वेश्चन करवाएंगे। तो जैसे लूडो खेलते समय अगर आपको एक पांसा दिया जाता है तो आप एक पांसे को फेंकते हैं, जब उसको थ्रो करते हैं, अगर इस पांसे को हम फेंकेंगे, एक बार फेंकेंगे तो हम क्या करते हैं, या हमें एक ही अंक प्राप्त होगा ना, एक बार में एक ही अंक तो मिलेगा। आप एक बार फेंकेंगे तो छः आएगा, दो तीन पाँच कुछ भी, यानी कि एक से छः तक का कोई अंक मिल सकता है आपको। इस टाइप से अगर हम आपको समझाएं, one two three four five, one two three four five और सिक्स, ये एक से छः तक का ही नंबर तो आपको मिलेंगे। ये पांसा है, ये हमने आपको समझाने के लिए एक पांसा बना दिया है, तो थोड़ा सा बॉक्स वगैरह लग रहे होंगे फिलहाल आप समझने के लिए देखो है। और एक मतलब एक क्यूब की शेप में होता है, एक घन घन की शेप में होता है, घन आप नहीं, एक घन की शेप में होता है। तो क्या होता है इसमें एक से छः तक का अंक है, तो एक बार फेंकोगे तो एक मतलब इनमें से कोई एक अंक मिलेगा ना सिर्फ।
एक पांसा एक बार फेंका जाएगा तो one two three four five six इन्हीं में से एक नंबर आता है। तो इसका जो प्रतिशत समष्टि हो जाता है आपका इनके लिए, मतलब एक पांसे का जो प्रतिशत समष्टि हो जाता है, या कह सकते हैं कुल संभव घटनाएं होती हैं, वो छः की घात एक होती है। इसमें टोटल छः फेज होती हैं, इसमें छः, ये जो पांसा है इसमें कितने छः इसके जो तल होते हैं, छः तल होते हैं। तो मैंने बताया किसी प्रयोग में जो भी वस्तुएं ली जाती हैं या जो भी चीज़ आप उपयोग करते हैं उसके जो जितने तल होते हैं, जितने सतह होती हैं, वो सब उसकी प्रतिशत समष्टि में आ जाती हैं। तो एक ही है, एक में छः होता है, छः की घात एक मतलब छः, तो एक की प्रतिशत समष्टि जो है वो छः हो जाएगी। अभी हम प्रतिशत समष्टि की पहले बात कर रहे हैं इसमें, तो पहले प्रतिशत समष्टि अगर दो पांसे ले लेंगे तो दो की घात छः हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा छः गुणा छः यानी छत्तीस। आपको सिक्के का क्वेश्चन कराया था तो वह दो की घात दो करा दिया था वहाँ पे, क्योंकि वहाँ पे दो होती है, एक सिक्के में दो होती प्रतिशत समष्टि दो, क्योंकि उसमें दो ही तो तल होते हैं, हेड और टेल, सिर पूछ पट चितपट, दो ही तो होते हैं। अगर तीन पांसे होंगे तो छः की घात तीन, छः गुणा तीन यानी कि दो सौ सोलह। ये तो हो गई प्रतिशत समष्टि की बात, एक दो तीन पर। अगर आपको डायरेक्ट क्वेश्चन आता है परीक्षा में, डायरेक्ट आपसे पूछा जाता है विकल्प में कि आप एक पांसा, दो पांसा, तीन पांसा, किसी से भी पूछा जाता है कि डायरेक्ट प्रतिशत समष्टि या कुल संभव घटनाएं बताइए, तो आप क्या करेंगे, इस तरह से सीधे आप बता सकते हैं निकाल के। इसके बाद आता है एक पांसा फेंके जाने पर कुल घटनाएं जो बनती हैं उनका सेट, मतलब एक समुच्चय। तो घटनाएं जो होती हैं बनती हैं उनको हम समुच्चय में ही लिखते हैं, लगभग सभी को समुच्चय में। तो एक पांसा पे जो है एक से छः तक के ही अंक आपको मिलते हैं। अगर अब यहीं पे पांसे अगर दो हो जाएं, पांसे अगर दो हो जाएं तब आप घटनाएं कितनी, टोटल छत्तीस घटनाएं बनेंगी, छत्तीस बनेंगी, बिल्कुल छत्तीस ही बनेंगी, एक भी कम नहीं बनेगी। तो छत्तीसों घटनाएं हम आपको अभी लिख के दिखाएंगे, बहुत सिंपल है, बिल्कुल आराम, बिल्कुल अच्छे से समझ में आएगा, वो एकदम सिंपल तरीका है। अब इसको देखेंगे, अगर एक का देखेंगे तो एक से छः तक ही है ना केवल। अगर हम दूसरा पासा भी ले लें यहाँ पे, अगर यहाँ पे हम दूसरा पासा भी अगर उसके अंक भी लिख दें वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, उसके भी ये तो भाई एक एक के जे हो गए, दूसरे पासे के जे हो गए, हो गए हमारे पास। तो क्या करते हैं कि पहला अंक ले लेते हैं, एक में से पहला लेते हैं, फिर उसको सभी के साथ लिखते हैं। कैसे लिखे जाएंगे तो देखिए, अगर हम लिखेंगे इसका सेट, अगर हमने लिखा तो कैसे लिखा था, एक एक अंक था ना, तो कोई दिक्कत नहीं। तो अगर हम इसका सेट बनाएंगे जब, तो क्या करते हैं, पहले हम एक ले लेंगे, मतलब एक पहला जो पासा होगा इस टाइप से कॉमा में लिखेंगे, तो ये इसमें एक पहले पासे की दूस और इसमें एक, मतलब ये पहला पासा रहेगा, ये दूसरा पासा रहेगा। तो पहले पासे में एक आएगा, जब पहले पासे में एक आएगा तो वो पहले एक एक के ही चलेंगे, मतलब वो एक जो है, एक ये वाला वो सबके साथ जाएगा पहले, फिर दो ले लेंगे वो भी सबके साथ चला जाएगा, तीन ले लेंगे वो भी सबके साथ जाएगा, चार ले लेंगे वो भी साथ, ऐसी पाँच छः सात सबके साथ चले जाएंगे और आपके टोटल छत्तीस घटनाएं बन जाएंगी। इसे देखेंगे, पहला है तो एक है, एक अभी एक इसमें पहले लेके चलेंगे सीधे, तो एक कॉमा एक, मतलब पहले में एक है दूसरे में भी एक है, पहले पासे में एक दूसरे पासे में एक। इसके बाद वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, उसके लिए माफ़ी चाहेंगे क्योंकि इस वीडियो में हम आपको सभी चीज़ समझाने जा रहे हैं, तो वीडियो थोड़ा लेंथी हो सकता है, उसके लिए पहले माफ़ी चाहते हैं। और वीडियो अगर प्ले किया है आपने तो वीडियो को प्लीज़ पूरा देखिएगा। तो इसमें पहला जो पहला और इसके बाद पहला दूसरा, मतलब पहले में एक ही रहेगा और दूसरे वाले में दो आ गया। सेम ऐसे ही हम कर देंगे, एक तीन, एक चार, एक पाँच, एक छः, ठीक, छः तक ही अंक रहते हैं, छः तक ही रहेगा, छः से ज़्यादा नहीं आएगा, सात नहीं आएगा, ठीक है, सात मत कर देना गलत हो जाएगा। तो ये तो हो गए पहले वाले, पहले मतलब कितने घटनाएं, एक दो तीन चार पाँच छः, छः घटनाएं हो गई। ऐसी छः और बनेंगी तो छः छंग छत्तीस हो जाएंगी टोटल। अगर हम और लिखेंगे तो अब आप क्या हुआ, पहले वाले पांसे में दो अंक रहेगा पहले, फिर एक, फिर हो जाएगा दो दो, मतलब वन टू थ्री ऐसे चलता रहेगा। इस, इसका वन टू थ्री ऐसे करके चलेगा, ऐसे सीधे में, तो देखिए वन टू इसमें आ जाएगा थ्री फोर फाइव और सिक्स ऐसे चलेगा, और इधर वन टू थ्री वैसे चलता रहेगा। कैसे, इस टाइप से गिनती वन टू थ्री, जैसे one two three four five six, ऐसे यहाँ पे one two three four five six. बहुत इजी तरीका है, आप आसानी से अपने आप लिख सकते हैं। ऐसे गिनती लिख लें और ऐसे में लिख लें, ठीक है। तो ये हो जाएगा टू, इसके बाद हो जाएगा दो कॉमा तीन, इसके हमारे दो कॉमा चार, और फिर हो जाएगी दो कॉमा पाँच और दो कॉमा छः, छः तक ही रहने हैं। इसके बाद तीन आ गया अब, तो तीन कॉमा एक इधर भी हो जाएगा, तीन कॉमा दो, तीन कॉमा तीन हो जाएगा, फिर हो जाएगा तीन कॉमा चार, तीन कॉमा पाँच, तीन कॉमा छः। इसके बाद चार आ गया, चार लेना है अब, तो चार कॉमा एक, इसके बाद हो जाएगा चार कॉमा दो, चार कॉमा तीन, चार कॉमा पाँच और चार कॉमा क्या आएगा छः, ठीक है। ये कितना हो गया, one two three four, sorry four छूट गया था, तो फोर कॉमा फोर और चार कॉमा पाँच और चार कॉमा छः। इसके बाद सेम ऐसे इसका पाँच का भी चलेगा, तो पाँच कामा एक, पाँच कामा दो, पाँच कॉमा तीन, पाँच कामा चार, पाँच कामा पाँच, पाँच कामा छः। ये एट्थ वाले जो चैप्टर है, कक्षा आठ में जो है वो इसका पूरा दे रखा है बुक में पूरा लिख के। अगर कोई जो कक्षा आठ में वो देख रहे हैं इस वीडियो तो इसको देखें ध्यान से, बहुत इजी तरीका है इसको लिखने का।
हो गया छः तक। अब इसको छः को ले लेंगे तो छः कामा एक हो जाएगा, ये हो जाएगा छः कामा दो, फिर हो जाएगा छः कामा तीन, छः कामा चार और छः कामा पाँच, लास्ट में छः कामा छः, और समुच्चय को बंद कर देंगे। ठीक है, इस प्रकार से आपकी टोटल छत्तीस घटनाएं हो गई। गिन के दिखा दें, देखो गिनने की जरूरत ही नहीं, पहले इस लाइन को गिन लो, एक दो तीन चार पाँच छः, छः हो गई। फिर इधर से गिनो एक दो तीन चार पाँच छः और छः चंग छत्तीस, ये टोटल छत्तीस ही होंगी। तो इनका जो एन एस हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, छत्तीस, और जो पहले निकाला था वो भी छत्तीस था। तो आए मुझे उम्मीद है कि आपको इसमें प्रतिशत समष्टि आपको समझ में आई होगी, कुल घटना कैसे निकालते हैं। अब इन्हीं से ही क्वेश्चन बनते हैं आपके, इसी से ही आपके आगे क्वेश्चन बनते हैं। तो मैं क्वेश्चन करवा रहा हूँ आपको सीधे। चलिए तो देखते हैं हम अपना क्वेश्चन। अब हमारा एक एग्जाम्पल है, इससे आपको हम थोड़ा समझाएंगे। इस टाइप का क्वेश्चन जो है पेपर में आने ज़्यादातर इसी में से इस तरह के ही प्रश्न पूछे जाते हैं। तो इसमें देखते हैं कि एक चीज़ याद रखना कि योग और प्रतिशत समष्टि में फ़र्क है थोड़ा सा। यहाँ पे बोल रहा है कि दो पांसे फेंके जाने पर योग पूछ रहा है। तो भाई देखिए एक पांसे में कितना टोटल छः तक अंक होते हैं, दूसरे में भी कितने छः तक ही होते हैं, तो छः छः कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। यानी कि ये क्वेश्चन आपको कह रहा है यदि ये पांसा फेंके जाता है तो प्राप्त योग सम संख्या हो, प्राप्त योग विषम संख्या हो, प्राप्त योग दस से अधिक हो। तो इसे एक चीज़ याद रखना है कि आपका जो योग है, यानी कि कह सकते हैं हमने ये जो पांसे फेंके घटना बनाई है, इसमें जो ये वाला पहले का और दूसरे का अंक किसी भी घटना में ये टोटल जो है वो बारह से ज़्यादा नहीं हो सकता है। आप यहाँ से लेके, मैंने इसलिए इन्हें नहीं मिटाया था क्योंकि मुझे इसी से तो समझाना है, सब क्वेश्चन आपका पूरा इसी में से होगा, ये इसी टोटल केसेस में से, तो मुझे फिर से लिखने पड़ते, इससे बढ़िया तो मैंने इसे मिटाया नहीं। तो देखेंगे आप यहाँ से लेके यहाँ से स्टार्ट कीजिए, पहले दूसरे अंक को जोड़ना शुरू कीजिए, यहाँ तक जोड़िए लास्ट तक, टोटल आपका बारह से ज़्यादा नहीं जाएगा। ठीक है, एक चीज़ याद रखना, योग और प्रतिशत समष्टि में फ़र्क है। ये योग का मतलब है कि उस पर जो अंक होते हैं सभी, उनका टोटल कितना जा रहा है। तो देखिए यहाँ पे लास्ट में देखेंगे छः छः, अगर इसको जोड़ेंगे छः छः कितना हो गया, बारह हो गया। लास्ट कंडीशन यही तो है, तो बारह जो है अंक योग जो है बारह से ज़्यादा नहीं जाएगा। तो यही कह रहा है कि प्राप्त योग सम संख्या और विषम संख्या, सम और विषम संख्या तो आप पता ही होंगी, नहीं पता है तो हम बता रहे हैं सम संख्या विषम संख्या क्या होती हैं। देखो जो दो से कट जाती हैं संख्याएं वो हो जाती हैं सम संख्याएं, और विषम संख्याएं तो दो से विभाज्य नहीं होती हैं। क्लियर हुआ? तो इसमें क्या है भाई, देखिए अब कुछ लोग कहेंगे कि एक आ, सम में जैसे मान लो सम में आपके आ जाएगा दो चार छः आठ दस और बारह, ठीक है, दो चार छः आठ दस बारह, ये हो जाएंगे आपके सभी सम अंक हो जाएंगे। विषम में आपके आ जाएंगे अगर हम एक को शामिल कर लें, वैसे एक को शामिल नहीं करना चाहिए, तो एक का कोई मतलब ही नहीं बनता, क्योंकि भाई देखिए यहाँ पे टोटल एक तो किसी में तो आएगा नहीं, मैक्सिमम टोटल दो ही रहना है, तो दो तो शामिल नहीं करेंगे, ठीक है, क्योंकि सब में वो सब में चला गया है। तो इसे देखते हैं, इसमें हो जाएगा तीन, तीन के बाद क्या आएगा विषम में, तीन के बाद आएगा पाँच सात नौ, तीन पाँच सात नौ, और क्या आ जाएगा आपका ग्यारह, क्योंकि बारह तो आएगा नहीं, बारह चला गया सब में, ठीक है, तो इससे ज़्यादा लेना नहीं है हम। तो अब देखते हैं पहला वाला पार्ट जिसमें कह रहा है प्राप्त योग सम संख्या हो। सम संख्या हमारी कितनी है, दो चार छः आठ दस बारह, इससे ज़्यादा नहीं होना चाहिए। योग का अब लिखेंगे, पहले इनकी घटनाएं लिखेंगे, पहले ए वाला। अब यहाँ से करते हैं हम अपना सॉल्यूशन, मतलब हल करते हैं ए वाला पार्ट। तो लिखेंगे योग सम होने की होने की घटनाएं। अब इसमें इसमें से छांटेंगे कि योग सम जो है वो कितने, यानी कि दो चार छः आठ दस बारह किन घटनाओं में आ रहा है, किन किन को जोड़ने पर आ रहा है, वो हम निकालेंगे अब, ठीक है। तो घटनाएं लिखेंगे पहले हम इसमें से छांट के, तो इसमें से हमें पहले लिख लिए दो चार छः आठ दस और बारह। तो पहले दो वाला देखते हैं, दो कितने से आ सकता है, दो केवल इसी एक कंडीशन से आ सकता है, पहली वाली से ही, इसके अलावा तो किसी से आएगा नहीं। तो पहली घटना तो आपकी यही हो जाएगी। थोड़ा वहाँ पे जगह स्पेस कम है तो यहाँ से लिखना स्टार्ट करते हैं। इसको लिखेंगे कितना हो जाएगी, पहली आपकी घटना हो जाएगी वन कॉमा वन, दो का हो गया, दो, दो में इसके अलावा और कोई नहीं आएगा। इसके बाद आएगा आपका चार, तो चार किस किस से आ सकता है, चार देखिए एक आपका आ सकता है वन कॉमा टू, वो सॉरी चार आपका आएगा दो कॉमा दो से आ सकता है, दो दो नहीं दो दो चार हो जाएगा। इसके अलावा एक और तीन से आ सकता है और तीन और एक से आ सकता है, तीन एक चार और एक तीन चार, पहले में एक दूसरे में तीन, फिर पहले में तीन दूसरे में एक है पोजीशन। देखिए एक तो ये है आपकी घटना और एक जे है, ठीक है, एक जे एक जे, तो दो और चार, दो चार का हो गया, इसके अलावा इसका और कोई घटना नहीं हो सकती। इसके बाद इसमें देखते हैं छः को, तो छः में क्या हो सकता है, दो और चार छः हो सकता है, ठीक है, चार दो छः हो सकता है, और कितना हो सकता है, और हो सकता है आपका पाँच और एक छः हो सकता है, पाँच और एक हो सकता है, इसके अलावा एक और पाँच हो सकता है, ठीक है, दो चार और चार दो पाँच एक और एक पाँच। अभी छः का लिख रहे हैं केवल, तो और एक आपको हो जाएगा तीन कॉमा तीन, तो ये भी इस छः में शामिल हो जाएगा। इसके बाद देखेंगे आठ को, छः के हो गए, छः के से ज़्यादा नहीं हो सकते हैं। इसके अलावा आठ को आप देखते हैं आठ को, छः तक हो गया, आठ को देखते हैं। आठ का हो जाएगा, सबसे पहले चार चार हो जाएगा, चार चार आठ और पाँच तीन आठ और तीन पाँच आठ, ठीक है, तीन पाँच आठ, यही तो हो सकता है। इसके अलावा छः दो आठ हो सकता है, छः दो आठ और दो छः आठ, ठीक, आपकी इतनी घटनाएं हो जाएंगी आठ की, एक दो तीन चार पाँच, ठीक। इसके बाद और आठ किससे आएगा, और आठ आपका किसी से संभव नहीं है क्योंकि इसमें फिर आप टोटल ज़्यादा चला जाएगा, और क्योंकि हमें अंक वही रखने हैं जो पासे में होते हैं। इसके अलावा हम अब हम देखते हैं दस को, तो दस वाला आपका हो जाएगा, दस का हो जाएगा पाँच पाँच दस हो जाएगा और छः चार दस हो जाएगा, चार छः दस हो जाएगा, और इसकी कोई घटना संभव नहीं हो सकती है क्योंकि इन्हीं से ही आपका जो टोटल है वो दस रहेगा। पाँच पाँच दस, छः चार दस और चार छः दस, इसके अलावा कोई घटना संभव नहीं है। अब आपका ला अब अब इसमें अब आपका लास्ट बचता है इसमें बारह, ठीक है, ये बारह रह गया, दस तक का आपका हो गया, बारह बचा केवल। तो बारह केवल आपको एक ही घटना से मिल सकता है सिर्फ, वो क्या है, छः कॉमा छः, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है, अब हमें इनकी क्या निकालनी थी, प्रायिकता निकालनी थी। वो मैं सॉरी क्वेश्चन में आपको लिखना भूल गया था, तब ज्ञात करो प्रायिकता, सॉरी मैं अब प्राय जाहिर सी बात है फिलहाल प्रायिकता का क्वेश्चन करा रहा हूँ तो प्रायिकता का ही होगा, फिलहाल तो प्रायिकता ही निकालनी थी। तो इसमें देखिए दो पांसे उछालने पर हमारे लिए जो टोटल केस बनने वाले थे हमारे वो कितने हैं, छत्तीस ही तो होंगे। मिटाते हैं इसको, अब तो आइडिया लग ही गया लगभग सभी को। तो इसमें आपको दो पांसे उछालने पर, दो पांसे एक साथ उछाले जाने पर, उछाले या फेंके, फेंके जाने पर, जाने पर एन एस जो आपका होता है वो कितना होता है, छत्तीस होता है। अब यहाँ पे देखेंगे सम घटनाएं जो अनुकूलतम आपकी घटनाएं वो टोटल कितनी है, इनको गिनते हैं। एक पूरा ब्रैकेट एक एक घटना है, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, अठारह आपकी घटनाएं हो गई, ठीक है। और जिसका जो एन ई हो जाएगा यानी अनुकूलतम घटनाएं आपकी हो जाएंगी वो कितनी हो जाएंगी, अठारह, ठीक है। यानी कि सम आपको प्राप्त अंक प्राप्त होने की जो प्रायिकता है आपकी, अब आप प्रायिकता निकालेंगे, प्रायिकता का सूत्र क्या होता है, प्रायिकता का सूत्र ये सब बेसिक आप फर्स्ट वीडियो से देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा इसमें। तो यह होगा हो जाएगा N E upon N S. N E क्या होती है, एन ई मतलब अनुकूलतम घटना है, एन एस मतलब प्रत्यय समष्टि या कुल घटनाएं। तो ये एन ई की वैल्यू हो जाएगी अठारह, इसकी हो जाएगी छत्तीस, काट देंगे अठारह एक अठारह, अठारह उन्नीस छत्तीस, तो आपका आंसर जो है वो कितना आ जाएगा, एक बटा दो आ जाएगा।
इसके बाद आपका इसमें क्वेश्चन आ सेकंड वाला पार्ट है, इसमें प्राप्त योग विषम संख्या हो। अब अंकों का योग जो है वो विषम वाला पार्ट करते हैं, बी वाला पार्ट को देखते हैं, इसमें देखेंगे विषम। तो भाई विषम पहले अंक लिख लें, विषम संख्याएं कितनी हैं वो हमने उधर लिख रखी हैं, उनको देखेंगे तीन, पाँच, सात, नौ और ग्यारह, यही हो सकती हैं केवल, इसके अलावा और कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। इसकी कुल घटनाएं कितनी हो जाएंगी, कुल घटनाएं, कुल घटनाएं मतलब टोटल कितने केसेस बन सकते हैं उनका समुच्चय निकालते हैं। इसको हटा दें तो कोई काम नहीं है। तो ये तीन कब आएगा, तो दो एक और दो तीन हो सकता है और दो और एक तीन हो सकता है, और कोई घटना संभव नहीं है। एक पहले में एक, दूसरे में दो, पहले में दो और दूसरे में एक, तो तीन हो गया। अब आते हैं पाँच वाले पे, तो चार और एक पाँच हो सकता है, एक और चार पाँच हो सकता है, दो तीन पाँच हो सकता है और तीन और दो पाँच हो सकता है। यही केवल घटना पॉसिबल है। इसके बाद सात को देखते हैं, तो सात का लिखेंगे एक छः सात, ठीक है, और छः एक सात, तीन चार सात और चार तीन सात, ठीक। हमें योग देखना है, इन अंकों को जोड़ना है, घटनाएं भी रखनी है और अंकों का, तो तीन चार सात हो जाएगा, चार तीन सात होता है। इसके अलावा पाँच दो सात हो सकता है, पाँच दो सात और दो पाँच सात, ठीक है। अधिकतम यही घटनाएं दो पाँचों में संभव हैं। इसके बाद नौ अंक, नौ का नौ टोटल कितने पर आएगा, नौ वाला सात तक हो गया, नौ को देखते हैं, नौ हो जाएगा छः तीन नौ हो जाएगा, तीन और छः नौ हो जाएगा, और इसके बाद कितना हो सकता है नौ का, पाँच चार नौ हो सकता है, पाँच चार नौ हो सकता है और चार पाँच नौ हो सकता है, ठीक है, क्लियर हुआ, चार पाँच नौ, छः तीन नौ। और इसके अलावा इसमें और कोई घटना दो पाँचों में संभव नहीं हो सकती है, चार पाँच नौ, पाँच चार नौ। इसके बाद देखते हैं ग्यारह को, तो ग्यारह आपका आएगा छः पाँच ग्यारह और पाँच पाँच छः ग्यारह, मतलब पाँच पहले छः बाद में, अब छः पहले आ जाएगा और पाँच बाद में चला जाएगा। इसके बाद इसमें क्योंकि देखिए दस से एक ग्यारह तो कर नहीं सकते, दस तो होता ही नहीं है पाँच में, ठीक है ना, सात कर सकते हैं, सात चार ग्यारह, तो यही कितनी घटनाएं पॉसिबल हैं। तो आपकी टोटल आपकी यही इतनी घटनाएं बन सकती हैं केवल विषम की। तो यहाँ पे भी वही प्रायिकता, भाई एन एस तो छत्तीस ही रहेगा प्रायिकता। अब इसकी एन ई घटनाएं टोटल गिनते हैं कितनी हो सकती हैं, तो एन ई की वैल्यू इसमें देखेंगे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, इसमें भी आपकी अठारह कंडीशन ही बन रही है, ठीक है। तो यहाँ पे <clears throat> जो एन ई की वैल्यू है वो कितनी हो जाएगी, वो भी आपकी अठारह ही हो जाएगी।
इसके बाद प्रायिकता, जब उसमें भी अठारह, उसमें भी भाई देखिए अठारह ही थी, तो उसमें प्रायिकता का मान कितना आया था, उसमें आपका आया था एक बटा दो, तो इसमें भी आपका एक बटा दो ही आएगा, सेम उसी तरह से निकाल देंगे। लास्ट आपका बचता है प्राप्त योग दस से अधिक हो, भाई दस से ज़्यादा टोटल कितना हो सकता है, योग दस से अधिक, दस से अधिक, भाई दस से अधिक योग जो है वो केवल हो सकता है ग्यारह और बारह ही हो सकता है। दस से अधिक जो होगा एक पांसे में टोटल ग्यारह बारह ही हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं जाएगा, केवल दो घटनाएं हैं, तो इसकी कुल घटनाएं इन दोनों की कितनी हो सकती हैं, अभी ग्यारह की तो हमने लिखी थी, बारह की भी लिखी है, लेकिन हम उनको फिर से लिख के देख लिखना है क्योंकि ये वाला पार्ट अलग है। तो इसमें लग-, देखते हैं ग्यारह को देखते हैं, अगर आपको आता है, देखिए अगर आप आता है इस लेवल तक आप हैं तब तो आप डायरेक्ट कर सकते हैं क्वेश्चन। अब जिनको नहीं आता बिल्कुल भी बेसिक नहीं मालूम है उनके लिए हम इतना लंबा समझाते हैं मेथड। तो इसका हो जाएगा पाँच और छः ग्यारह हो जाएगा, छः और पाँच ग्यारह हो जाएगा, ठीक है, इसके अलावा और कोई पॉसिबल नहीं है। और इसका लास्ट इसका हो जाएगा छः छः केवल बारह का, केवल तीन घटनाएं पॉसिबल हैं। इसमें आपका एन एस दो पाँचे फेंक रहा है तो भाई एन एस तो छत्तीस ही रहना है, और जो एन ई है वो आपकी टोटल कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगी एक दो तीन, तीन हो जाएगी सिर्फ, ठीक है। तो प्रायिकता आपकी जो हो जाएगी प्रायिकता पी ई, ठीक है, इसका मतलब पी ई का मतलब होता है Probability ऑफ इवेंट, ठीक है, मतलब घटनाओं की प्रायिकता, ठीक, सीधा मतलब ये इसका है। तो, तो ये हो जाएगा N E upon N S, ठीक है। तो एन ई की वैल्यू जो है वो कितनी हो जाएगी, एन ई की वैल्यू है तीन और एन एस की वैल्यू है छत्तीस, काटेंगे इसे तीन एकम तीन, तीन एकम, ठीक है, बारह तीन छत्तीस, यानी कि एक बटा बारह, ठीक है। तो इसकी वैल्यू जो प्रायिकता है वो कितनी हो जाएगी टोटल, एक बटा बारह हो जाएगी। तो I hope, मुझे उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन समझ में आएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट इसका जो पार्ट आएगा उसमें आपका ताश का और थैले वाले जो क्वेश्चन है, थैले गेंद वाले क्वेश्चन वो आपके बचे हैं, वो भी हम जल्दी करवाएंगे। और आपका सही सपोर्ट बने रहे। थैंक यू सो मच, जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और इंग्लिश की भी सीरीज़ जो है जल्दी अपलोड हो जाएगी वीडियो, तो सपोर्ट बनाए रखें। और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे कीजिए उसे, और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ऑनलाइन ऑल पे। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, थैंक यू सो मच।